नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
Hello students, welcome to Study for Civil Services. मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha and guys 17th of July 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि अगर आप civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन नंबर पर कांटेक्ट करके हमारे पेड कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हर प्रकार के पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं। जैसे कि आपने अभी अभी तैयारी शुरू करी है, आपका टारगेट है 2021, तो उसके लिए भी full fledge paid course available है जहां पर पूरा स्टडी मटेरियल दिया जाता है आप लोग को। आपकी तैयारी पूरी हो चुकी है, आपको रिवीजन करना है, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। मेंस की तैयारी अच्छी करनी है, मेंस के लिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, अ, जो है वो कोर्स ले सकते हैं आप हमारा। और साथ ही साथ काफ़ी सारी, यानी कि जो आपको रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग हर चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है। तो आपको सिर्फ कॉन्टैक्ट करना है, आपकी रिक्वायरमेंट बतानी है और काफ़ी कम पैसों में, काफ़ी कम कॉस्ट में आपको जो है ये पेड कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चलिए अब समय ना वेस्ट करते हुए लेक्चर को शुरू करते हैं। सो जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1 2 3 4 देखने को मिलता है, तो यहाँ पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग न्यूज़ को भी कवर करते हैं। सबसे पहले हम लोग पेपर 1 से रिलेटेड टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, then we will move on to paper 2, फिर पेपर 3 की न्यूज़ को कवर करेंगे। गाइस पेपर 1 की पहली न्यूज़ में काजीरंगा नेशनल पार्क की बात हो रही है। ये इसकी लोकेशन कहाँ पर है देखो, तो ये असम नॉर्थ ईस्टर्न रीजन पे हम लोग को जो ये असम देखने को मिलता है, वहां पर काजीरंगा नेशनल पार्क है। अक्सर ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं कि ये फलाना नेशनल पार्क, फलाना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, फलाना टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, तो याद रखना काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है। ये single largest undisturbed Brahmaputra valley flood plain में ये एरिया हम लोग को देखने को मिलता है। Brahmaputra valley flood plain, flood plain है यानी कि यहाँ पर बाढ़ बहुत ज़्यादा आती है। ब्रह्मपुत्रा जो नदी है उसकी बाढ़ हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है, राइट। और ब्रह्मपुत्रा वैली में ये लोकेटेड है। तो ऐसे भी कई और मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आते हैं, तो ब्रह्मपुत्रा वैली याद रखना है। 1974 में इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था। 2007 में टाइगर रिजर्व इसको डिक्लेयर किया गया था। 1985 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट पे इसको डिक्लेयर किया गया था। और बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा इसको, इस एरिया को एक important bird site, important bird area जो है वो डिक्लेयर किया गया है। यहाँ पर चार बड़ी प्रजातियां हम लोग को स्पीसीज की देखने को मिलती हैं, आ, rhino, elephant, royal Bengal tiger, Asiatic water buffalo. देखो ये बड़ी बड़ी जो स्पीसीज हैं ये हम लोग को देखने को मिलता है और ये एंडेंजर्ड स्पीसीज है। तो ये न्यूज़ में आया हुआ था ये वाला टॉपिक, और न्यूज़ में जिस पर्पज़ के लिए आया था that was not important. Mainly इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आपको ये सब चीज़ें बस ध्यान में रखनी है। इससे बाहर का और ज़्यादा जो है वो आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा। बात हो रही है डल झील के बारे में, डल लेक के बारे में। डल लेक कहाँ पर लोकेटेड है क्वेश्चन आए तो Jammu and Kashmir union territory mark करना है, अब Jammu and Kashmir state mark नहीं करना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। और स-, सेकंड लार्जेस्ट ये लेक है Jammu and Kashmir union territory के अंदर। इसको jewel in the crown of Kashmir या फिर श्रीनगर ज्वेल कहा जाता है, श्रीनगर का गहना इसको कहते हैं इस एरिया को, इस जगह को।
ये नेचुरल वेटलैंड का पार्ट हम लोग को देखने को मिलता है। यहाँ पर एक फ्लोटिंग गार्डन भी है और इस फ्लोटिंग गार्डन को राड के नाम से या रेड के नाम से, आप जो भी इसका प्रोनाउंसिएशन करेक्ट होगा आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। बाकी मेन चीज़ आर आपको पता होनी चाहिए कि इसके नाम से जो है ये जाना जाता है कश्मीरी में राड के नाम से। और यहाँ पर जुलाई से अगस्त के बीच में हम लोग को ये यहाँ पर लोटस जो कमल का जो फूल है वो दिखाई देता है और ये फ्लोटिंग गार्डन की तरह होता है, यानी कि पूरे जो पानी जो होता है ना इस लेक में कमल का फूल खिला रहता है पूरा और बहुत ही ब्यूटीफुल साइट ये नजर आती है। और ये यहाँ पर एक जबरवन माउंटेन वैली भी लोकेटेड है। क्वेश्चन ये भी बन सकता है जबरवन माउंटेन वैली कहाँ पर लोकेटेड है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, जे एंड के यूनियन टेरिटरी। इसके अलावा शंकराचार्य हिल्स भी लोकेटेड है, ऐसे भी क्वेश्चन अक्सर आते हैं, तो, जैसे कि नॉर्थ टू साउथ में अरेंज करो हिल्स को, हिल रेंज को, ईस्ट टू वेस्ट में हिल, हिल रेंज को अरेंज करो। तो याद रखना कि जम्मू एंड कश्मीर में हम लोग को ये शंकराचार्य हिल्स भी देखने को मिलती है, ठीक है। इसके तीनों तरफ है, यानी कि ये आप देखो ये जो पूरी हिल्स आपको दिखाई दे रही है ये शंकराचार्य हिल्स, तो ऐसे ये कवर्ड है बिल्कुल पूरा का पूरा, ठीक है। और ये है डल लेक आपको दिखाई दे रही है, ब्यूटीफुल है काफ़ी ज़्यादा। मैं हालाँकि गया नहीं हूँ, आप में से कोई कभी मौका मिले जाने का तो जाइएगा, बाकी IAS बनने के बाद ज़रूर जाइएगा, <laughs> फिर तो आपको भारत दर्शन में जाने को मिलेगा ही मिलेगा। तो मोटिवेशन रखो, भारत दर्शन में कितना मज़ा आना है, पूरा, पूरे, पूरा देश देखोगे आप, जो जो चीज़ आप पढ़ रहे हो वो पू-, पूरी चीज़ प्रैक्टिकली आपको दिखाई जाएगी। तो पढ़ो, दिन रात पढ़ो यार, एक बार एग्जाम निकल जाएगा, मज़े ही मज़े है। मज़े तो नहीं है वैसे फिलहाल, कुछ बस ट्रेनिंग पीरियड में मज़े है, उसके बाद तो फिर मज़ा आएगा आपको काम करने में। जो झेल गया वो झेल गया, उसके जो नहीं झेल गया वो रिज़ाइन कर ही रहे हैं आजकल लोग। तो इसलिए civil services का डिसीजन बहुत सोच समझ के लेना चाहिए। लोग सोचते हैं कि मस्त गाड़ी मिलेगी, ऐश और आराम मिलेगा, नहीं, अब वो समय गया, इसलिए तो लोग रिज़ाइन कर देते हैं। इसलिए तो लोग काफ़ी सारे आप देख रहे होंगे कोचिंग वगैरह खोल के बैठ गए हैं, और भी काफ़ी सारे लोग हैं जो दूसरे बिजनेस में इन्वॉल्व हो गए हैं। अब जिनको पैसे की आदत होती है और जिनको आराम चाहिए होता है तो फिर वो ऐसी सर्विसेज नहीं झेल पाते हैं। चलो एनीवेज, अब आगे की बात करें, आर्टसक की बात हो रही है यहाँ पर। आर्टसक ये एक रीजन हम लोग को देखने को मिल रहा है। ये यहाँ पर अजरबैजान और आप अर्मेनिया देखेंगे तो उसके बीच में एक रीजन है, ये है नगोर्नो काराबाख रीजन, ठीक है। और ये एक लैंड रॉक रीजन है जिसको आर्टसक कहते हैं। तो ऐसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं, ये फलाना रीजन टेरिटरी अभी न्यूज़ में थी, कहाँ पर लोकेटेड है, तो याद रखना इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज अजरबैजान की टेरिटरी में ये हम लोग को देखने को मिलती है। अगर आप देखेंगे, देखिए इसके नीचे आपको ईरान नाम की कंट्री दिखाई दे रही है। आपको पता है ईरान के बगल में पाकिस्तान है, पाकिस्तान के बगल में इंडिया है। यहीं पर ही ऊपर साइड देखेंगे आप इंडिया के, अगर आप नॉर्थ, अ, वेस्ट की तरफ आप देखेंगे थोड़ा सा तो आपको जो है ये नजर आएगी, इंडिया है, इसके नॉर्थ वेस्ट में आप देखिए ये आपको ये वाला एरिया नजर आएगा। आपकी दीवार में जो वर्ल्ड मैप होगा तो उसमें एक बार देखिए इस रीजन को जाकर। तो ये जो है ये वाला, इसको ये कहते हैं नगोर्नो काराबाख रीजन और आर्टसेक के नाम से ही जाना जाता है। और यहाँ पर एक माउंटेन रेंज भी है, काराबक। काराबक माउंटेन रेंज कहाँ पर है तो आपको ये भी पता होना चाहिए, ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे। टॉपिक न्यूज़ में था क्योंकि ये डिस्प्यूटेड एक टेरिटरी है जहाँ पर अर्म-, अर्मेनिया जो है वो क्लेम करती है कि ये टेरिटरी जो है वो उसके अंदर आती है, बट इंटरनेशनली अजरबैजान के, अ, रीजन पर ये, अ, टेरिटरी जो है वो रिकॉग्नाइज्ड है, यानी कि रिकॉग्नाइज्ड किया गया है कि ये टेरिटरी अजरबैजान के कंट्रोल में है, ठीक है। तो, तो ये वाली चीज़ है जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तात्या टोपे जी की बात करेंगे हम लोग, पहले काम की बात करते हैं फिर न्यूज़ में क्यों आया वो बताऊंगा मैं आपको।
तात्या टोपे जी, इनको रामचंद्र पांडुरंग टोपे के नाम से जाना जाता है। तो कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं कि इनका जो है पूरा नाम क्या है, इस प्रकार से स्टेटमेंट वाइज कभी-कभी स्टेट civil services में आ जाते हैं। इंडियन फ्रीडम फाइटर थे ये। 1857 का रिवोल्ट जब आपने पढ़ा होगा तब इनका नाम सुना होगा आपने। इनका जन्म 1814 में हुआ था नासिक के अंदर, महाराष्ट्र में, और ये इकलौते बेटे थे पांडुरंग राव टोपे के और रु-, रुक्माबाई के। इसके अलावा बात करें गाइस तो ये नाना साहेब जो हैं, जो थे हम लोग को 1857 के युद्ध में देखने को मिले थे, जिन्होंने बैटल लड़ा था टोपे के साथ मिलकर। और क्योंकि टोपे जो थे वो इनके फ्रेंड थे और इनके राइट हैंड भी माना जाता था। नाना साहिब का जो राइट हैंड थे वो टोपे थे, तात्या टोपे, राइट। और जो नाना साहिब जो थे वो पेशवा के अडॉप्टेड सन थे। तो ये वाली चीज़ आपको पता होगी कि इन्होंने अपने पेंशन के लिए जो है वो ब्रिटिशर से लड़ाई करी थी। तो 1857 का जो रिवोल्ट था एक यूनाइटेड रिवोल्ट नहीं था एक्चुअली में, आपको पता होगा। जैसे कि कई सारे जो स्कॉलर्स हैं उनका कहना ये होता है क्योंकि अलग-अलग आप लोग को अप्रोचेस देखनी होती है हिस्ट्री के अंदर की, अलग-अलग स्कॉलर्स की क्या अप्रोच है। तो आपको पता होगा कि अलग-अलग टेरिटरी के लोग जो है वो उनका अलग इंटरेस्ट था, एक कॉमन यूनाइटेड इंडिपेंडेंस का इंटरेस्ट नहीं था। इनका एनिमी कॉमन था ब्रिटिशर, बट इनका जो पर्सनल इंटरेस्ट था वो अलग-अलग था। जैसे कि बाद में चलकर हम लोग ने देखा कि एक कॉमन इंटरेस्ट डेवलप हुआ जब नेशनलिज्म के अंदर हम गए थे, नेशनलिज्म के बारे में जब हम लोग ने पढ़ा था आगे चल के, यानी कि 1857 के बाद जब आप आगे चल के पढ़ोगे तब आपको पता लगेगा कि जब बाद में चल के फिर लड़ाई जो हुई थी वो देश को आज़ाद करने की हुई थी, बट एटी, 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था वो रीजनल रिवोल्ट था, यानी कि सब लोग अपनी टेरिटरी का उनका एक खुद का पर्सनल इंटरेस्ट के ऊपर बेस्ड रिवोल्ट था, किसी के कोई इशू थे, किसी के कोई इशू थे, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको एक बैकग्राउंड में इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। और उसी बीच की ये कहानी है तात्या टोपे जी की। इन्होंने कानपुर के अंदर लड़ाई लड़ी थी ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ और इन, जीते भी थे ये। और इन्होंने जनरल विंडम, जनरल विंडम जो थे उसको ग्वालियर से भागने के लिए मजबूर कर दिया था। इसके अलावा इन्होंने रानी लक्ष्मीबाई जी के साथ कोलैबोरेशन किया था, झांसी रानी लक्ष्मीबाई पता होगा आपको, और ग्वालियर को इन्होंने सीज कर लिया था। और उसके बाद फिर बाद में जाकर इनको जो है वो सर कॉलिन कैम्पबेल इनके द्वारा जो है वो 1857 में आ, हरा दिया गया था और बाद में 1859 में इनको जो है वो फांसी की सज़ा सुना दी गई थी। तो ये था पूरा ओवरऑल टाइमलाइन, जिसके बारे में एक जनरल जानकारी आपको इनके बारे में थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए। मेनली अभी जो टॉपिक जो पूरा चला है वो नेशनल मॉन्यूमेंट के ऊपर बेस्ड हम लोग को देखने को मिला। इनका एक नेशनल मॉन्यूमेंट जो है वो कंस्ट्रक्ट किया जाना था और जिसका कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी चल रहा है एट प्रेजेंट नासिक डिस्ट्रिक्ट के अंदर येओला में। तो अभी क्या हुआ है गाइस, अभी हम लोग को देखने को मिला कि एक पीआईएल फाइल हुई थी, तो जिसमें कहा गया था कि इनका जो नेशनल मॉन्यूमेंट जो है जो कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है तो उस कंस्ट्रक्शन को हटाकर दूसरी जगह जो है वो लगाओ, तो ऐसा कुछ चल रहा था। बट अभी ऑनरेबल कोर्ट ने जो है वो यहाँ पर कहा है कि ऑलरेडी इसका 50% काम जो है वो हो चुका है। इसमें बताया गया कि 2.5 करोड़ से ज़्यादा ऑलरेडी पैसे खर्च हो चुके हैं इनके कंस्ट्रक्शन में, जो कि अभी हम लोग को नासिक डिस्ट्रिक्ट येओला में देखने को मिल रहा है। तो इसलिए इनका कंस्ट्रक्शन जो है वो चेंज नहीं किया जाएगा, क्योंकि कंस्ट्रक्शन चेंज होगा तो 2.5 करोड़ मतलब मान के चलो आप लॉस हो गया पूरा, इतना जो कंस्ट्रक्शन किया हुआ है तो वो तो लॉस हो गया ना। तो ये चीज़ थी जिसके बारे में एक जनरल जानकारी होनी चाहिए आपको, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाला, ये वाली चीज़ जो न्यूज़, बट मेन जो इंपॉर्टेंट थी वो इनके बारे में थी जो पहले मैंने आप लोग की कवर करा दी, राइट।
अब पेपर वन से रिलेटेड गाइस इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper two. World youth skills day की बात हो रही है। 15 जुलाई को हर साल world youth skills day observe किया जाता है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 2014 में इसको डेजिग्नेट किया था वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे को। इसकी जो थीम है 2020 की वो है skills for a resilient youth, एक कुशल युवा के लिए कौशल। ये इसकी थीम जो है वो हम लोग को देखने को मिल रही है। और स्किल इंडिया मिशन की पांचवी एनिवर्सरी है, फाइव इयर्स पूरे हो गए स्किल इंडिया मिशन को, तो ये वाली चीज़ भी आपको थोड़ी पता होनी चाहिए, राइट, इस समय पे। तो ये था इसके बारे में, बस इतनी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है BETA, bilateral trade and investment agreement, BETA. अभी देखिए गाइस, यूरोपियन यूनियन और इंडिया की एक वर्चुअल समिट हम लोग को देखने को मिलेगी, तो उसमें नेगोशिएशन किया जाएगा बीटा के बारे में, बीटा के बारे में बातचीत की जाएगी। क्योंकि एक्चुअली में प्रॉब्लम क्या हुई है कि इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, ये बीटा जो है ना एक्चुअली में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, बायलैटरल यानी कि यूरोपियन यूनियन और इंडिया के बीच का एक एग्रीमेंट है। आप मुझे बताइए नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर कि यूरोपियन यूनियन टोटल कितनी कंट्रीज का एक संघ है, कितनी कंट्री का यूनियन है। कई बार बता चुका हूं मैं आप लोग को, नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए। इसका मुझे अपडेटेड नंबर चाहिए जो अभी लेटेस्ट है, सालों पुराना नंबर नहीं चाहिए, एक बार देख लीजिएगा अगर आपको पता नहीं है तो। अभी रिसेंटली अपडेट्स हुए हैं इसके नंबर्स में। तो यूरोपियन यूनियन जो है, जो यूरोप की जो कंट्रीज हैं उनमें कौन कितनी कंट्रीज को मिलाकर यूरोपियन यूनियन बना है, फटाक से बताइए नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर। तो देखो गाइस, यहाँ पर ये जो एग्रीमेंट जो हम लोग को देखने को मिल रहा है यूरोपियन यूनियन और इंडिया के बीच का, ये किसका एग्रीमेंट है? ट्रेड और इन्वेस्टमेंट का। तो ये बीटा जो है गाइस, ये अभी तक जो है वो फेल होता जा रहा है। काफी समय से बीटा हम लोग को देखने को मिल रहा था, बट इस पर बातचीत नहीं हुई और ये फेल होता गया, राइट, क्योंकि यूरोपियन यूनियन और इंडिया के बीच में एक अच्छे ट्रेड रिलेशंस डेवलप नहीं हो पा रहे थे। तो अभी जो अपकमिंग वर्चुअल समिट होगी तो उसमें इसके बारे में चर्चा की जाएगी। और आज की डेट में गाइस चैलेंजेस इंडिया के लिए क्या क्या है, और देखिए ये चैलेंजेस ना ही सिर्फ यूरोपियन यूनियन के लिए बल्कि रेस्ट ऑफ द कंट्रीज के लिए भी है। तो ये मैं आपको कई बार पढ़ा भी चुका हूँ जब हम लोगों ने बात करी थी आत्मनिर्भर भारत के बारे में, सेल्फ रिलायंट जो हमारा मिशन हम लोग को देखने को मिल रहा है इंडिया को सेल्फ रिलायंट बनाना है उसके बारे में। तो जिन बच्चों ने वो पूरा टॉपिक नहीं पढ़ा आत्मनिर्भर भारत का या इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज का, तो आप क्या कीजिएगा इस कि लिखिएगा इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज, उसके आगे ONLY current affair लिख दीजिएगा, सबसे टॉप में वो वाला वीडियो आ जाएगा, उसमें पूरा मैंने कवर करा के रखा है, पूरे पांचों के पांचों इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज एक ही वीडियो में करा दिए हैं। और उस वीडियो को आपने पूरा देख लिया तो प्रीलिम्स से, से दो क्वेश्चंस आपके पक्के हैं और मेंस से आपके मान के चलिए कि 10 प्लस मार्क्स के आपके टॉपिक्स पक्के हैं। तो ये चीज़ तो पक्की है, वहाँ पे आप वो कवर कर लीजिएगा ज़रूर। और उसमें भी हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कशन किया था और बीच में काफ़ी सारे एडिटोरियल्स वगैरह, यानी कि डिस्कशन जब मैं कर रहा था आपके Current Affairs का, तो उसमें काफ़ी सारे एडिटोरियल्स के व्यू पॉइंट मैंने आपको प्रोवाइड किए थे। तो देखिए गाइस, कुल मिलाकर आत्मनिर्भर भारत में हमने किस पर टारगेट किया कि इंडिया जो है वो मैन्युफैक्चरिंग करेगी, इंडिया जो है वो एक्सपोर्ट करेगी, इंडिया इंपोर्ट को रिड्यूस करेगी। ये कुछ ऐसी वजह है जिसको लेकर कंट्रीज जो है गाइस ये आपस में ना ही सिर्फ यूरोपियन यूनियन बाकी और भी काफ़ी सारी कंट्रीज जो है वो इंडिया से थोड़ा सा बिचक गई हैं, बिचक यानी कि बैक ऑफ कर रही हैं, क्योंकि डर लग रहा है ना दूसरी कंट्री को कि इंडिया अगर मैन्युफैक्चरिंग करेंगी दूसरी कंट्री से अगर इंपोर्ट नहीं करेंगे तो, क्योंकि देखो हर एक कंट्री जो है वो चाहती है कि वो एक्सपोर्ट करे, हर एक कंट्री अपना बिजनेस बढ़ाना चाहती है, राइट, कि लोग जो है यानी कि दूसरी कंट्री जो है वो उनसे परचेज करे।
उनके साथ एक्सपोर्ट के ज़्यादा रिलेशन हो दूसरी कंट्री के साथ, राइट। हर एक कंट्री ऐसा जाती है, ऐसा डिमांड करती है। बट इंडिया क्या कोशिश कर रही है, इंडिया अपनी इकोनॉमी को अब थोड़ा चेंज कर रही है कि मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी इंडिया को बनाना है, बहुत अच्छी बात है, बट हमने ये चीज़ डिक्लेयर कर दी है कि अब हम लोग इंपोर्ट कम करेंगे और एक्सपोर्ट ज़्यादा करेंगे। तो उससे क्या हो रहा है, दूसरी कंट्रीज़ को इनसिक्योरिटी हो रही है कि और सेल्फ रिलायंट रिलायंट बनना, यानी कि दूसरी कंट्रीज़ की कंपनीज यहाँ पर नहीं चलेंगी, ये वाली भी एक बड़ा इशू हो गया है क्योंकि इंडिया जो है वो हर तरीके से सेल्फ रिलायंट बनना चाहती है। अब दूसरी कंट्री है जैसे कि यूरोप की काफ़ी सारी कंपनीज हैं, एमएनसीज वगैरह, तो उनको डर है कि यहाँ पर वो स्टैब्लिश होंगी और उसके बाद अगर फिर अ, इंडिया के लोग जो है वो उनके माल परचेज ना करें तो, क्योंकि इंडिया के अंदर एक वो चीज़ चल रही है कि हम लोग को इंडिया के ही सामान परचेज करने, made in India products purchase करने हैं, राइट। कंज्यूमर्स के माइंडसेट इस प्रकार का बनता जा रहा है। तो दूसरी कंट्री की जो कंपनी एमएनसीज वगैरह जो है, इस प्रकार की जो इन्वेस्टमेंट है, अब दूसरी कंट्री क्यों करेगी इंडिया में इन्वेस्टमेंट जब उस कंट्री को लगेगा कि अरे यार हम अगर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे और कल को इंडिया के जो कंज्यूमर्स हैं वो अगर परचेज ना करें, क्योंकि माइंडसेट इस प्रकार का डेवलप हो गया तो, तो बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी दूसरी कंट्री को। Are you understanding the point? ये, ये चीज़ है, पता है, इस चीज़ को लेकर बहुत इनसिक्योरिटी दूसरी कंट्रीज के बीच में हो रही है इंडिया को लेकर। तो ये एक प्रकार का लिमिटेशन, ड्रॉबैक जो है वो आत्मनिर्भर भारत का है, जो कि आप अपने मेंस में उपयोग करेंगे। और ये सेम चीज़ इस टॉपिक पे भी हम लोग को यही देखने को मिल रही है। इंडिया जो है वो प्रोटेक्श-, प्रोटेक्शनिस्ट स्टांस पर हम लोग को देखने को मिल रही है। इसके अलावा इंडिया का make in India programme, self reliant जो ऑब्जेक्टिव्स इंडिया के देखने को मिल रहे हैं, तो ये सब जो है वो दूसरी कंट्रीज को बैक ऑफ करवा रही है। यानी कि ये इंडिया के अंदर दूसरी कंट्री थोड़ी सी डर रही है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्योंकि कल को वो इन्वेस्टमेंट कर दें, पैसा लगा दें अपना, और कल को वो जो प्रोडक्ट्स जब बन के आए वो कंपनी से, और फिर लोग जो है वो उस कंपनी के प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट कर देंगे, नहीं नहीं हमें तो इंडिया के प्रोडक्ट्स चाहिए। तो इस प्रकार की चीज़ें जो है वो, क्योंकि कोई भी कंपनी है अगर उसको इन्वेस्ट करना है तो वो फ्यूचर को देखकर इन्वेस्ट करती है। जैसे कि आप हो, आपको कहीं पर इन्वेस्ट करना है तो आप आज जो पैसा लगा रहे हो, आप चाहोगे कि कल को दस साल के बाद आपको वो रिटर्न जो है वो डबल ट्रिपल चार गुना ज़्यादा या पाँच गुना ज़्यादा या सौ गुना ज़्यादा मिले। आप यही सोच के कहीं भी पैसा लगाओगे। अब दूसरी कंपनी अगर पैसा लगाएगी तो उसको तो ये लग रहा है कि यहाँ पर अगर इंडिया सेल्फ रिलायंट बन रही है तो कल को उस कंपनी को नुकसान हो जाए। Are you understanding it और नॉट? तो ये चीज़ है गाइस। इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में ट्रेड के क्या हाल हैं तो इसको भी जान लेते हैं। तो जितना यूरोपियन यूनियन पूरे दुनिया भर के साथ ट्रेड करती है उसका मात्र तीन परसेंट ट्रेड इंडिया के साथ होता है, जो कि काफ़ी कम है। बट इंडिया की बात करें तो इंडिया जितना ट्रेड पूरे दुनिया भर के साथ करती है उसका काफ़ी बड़ा पोर्शन ट्रेड जो होता है वो यूरोपियन यूनियन के साथ होता है, जो कि ग्यारह परसेंट का बताया जा रहा है। तो ये चीज़ है गाइस। तो यानी कि इंडिया के लिए यूरोपियन यूनियन जो है वो काफ़ी लार्जेस्ट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, पार्टनर है वो, और यूरोपियन यूनियन के लिए इंडिया जो है वो काफ़ी लो ट्रेड उसके साथ होता है। जैसे कि ये इसको आप I know कि आप में थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा कि ये कैसे पॉसिबल है। तो देखो गाइस, ये हम लोग मान लेते हैं कि ये एक बड़ा सर्कल है, ठीक है। ये मान के चलते हैं यूरोपियन यूनियन का क्या है, ग्लोबल जितना ट्रेड करती है यूरोपियन यूनियन, और ये है यूरोपियन यूनियन बीच में। तो इसका देखिए आप, इसका रेडियस आप देखिए काफ़ी बड़ा है, यानी कि ये ट्रेड जो है वो काफ़ी लोगों के साथ करती है, यानी कि बड़े बड़े मात्रा में ट्रेड करती है। उसका एक बहुत ही छोटा सा पोर्शन ट्रेड का, यानी कि इन सब में आप मान के चलो कि ये पूरे बॉक्सेज हैं जिसके साथ जो है वो ट्रेड किया जाता है यूरोपियन यूनियन के द्वारा, ठीक है। और इसका जो ये वाला जो बॉक्स है ये काफ़ी छोटा है, यानी कि काफ़ी बहुत कम पोर्शन जो होता है वो ट्रेड जो होता है वो किसके साथ है, इंडिया के साथ है, यूरोपियन यूनियन का। बट वहीं अगर हम लोग इंडिया की बात करें, ये इंडिया का सर्कल है और इंडिया जो है उसका ये मान के चलो सिर्फ उसका सर्कल जो है, यानी कि उसका जो ट्रेड जो है वो पूरे रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ काफ़ी कम है। यानी कि लार्जर पर्सपेक्टिव में आप देखो तो इंडिया का जो ट्रेड है कम, मतलब सभी कंट्रीज के साथ अगर बात करें और कंपेयर करें उसको यूरोपियन यूनियन के साथ, तो इंडिया का सभी कंट्रीज के साथ ट्रेड जो है वो काफ़ी कम है यूरोपियन यूनियन के कंपैरिजन में। बट इंडिया जो ट्रेड करती है उसका एक लार्जर पोर्शन जो है वो यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड करती है। तो इसलिए इंडिया के पर्सपेक्टिव में यूरोपियन यूनियन जो है वो लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है और इन्वेस्टर है इंडिया का, राइट। अगर इंडिया पूरे दुनिया भर के साथ ग्लोबल ट्रेड की बात करें तो जितना वो पूरे दुनिया भर के साथ ग्लोबल ट्रेड करती है उसका 11% ट्रेड जो होता है वो यूरोपियन यूनियन के साथ होता है। बट यूरोपियन यूनियन की आंखों से अगर इंडिया को देखा जाए तो यूरोपियन यूनियन बोलता है कि यार हम जितना ट्रेड पूरे दुनिया भर में कर रहे हैं उसका बहुत ही कम, मात्र 3% जो है या फिर उससे भी कम ट्रेड जो है वो इंडिया के साथ होता है, क्योंकि यूरोपियन यूनियन अमीर है, वो दूसरों के साथ ज़्यादा कर रहा है ट्रेड, राइट। तो उसके लिए छोटी मोटी चीज़ जो होती है, यानी कि अब देखो एक फैक्ट्री है, एक फैक्ट्री के अंदर से अगर एक दिन में 1 लाख मान के चलो सामान निकलते हैं, प्रोड्यूस होते हैं, और किसी दिन उस फैक्ट्री से मात्र 10,000 सामान प्रोड्यूस होंगे तो उस, उसको, उसको तो लगेगा ना अरे यार ये तो बहुत कम प्रोडक्शन हुआ, ठीक है, उसके लिए बहुत कम प्रोडक्शन है। बट एक दुकानदार है, उसकी दुकान में 20,000 जो है वो प्रोडक्शन होता है, 20,000 एक दिन में मान के चलो कि कोई प्रोडक्ट वो प्रोड्यूस कर रहा है एक दुकानदार, बट उस 20,000 में से किसी दिन 10,000 प्रोडक्ट्स ही जो है वो प्रोड्यूस हो रहा है, तो उसके लिए तो वो उतना कम नहीं होगा, राइट, उसका तो 50% ही हुआ, बट दूसरे वाले के लिए तो वो तो काफी कम हो गया ना, राइट, समझ रहे हो। जहां 1 लाख जिस फैक्ट्री में माल मैन्युफैक्चर होता है उस फैक्ट्री में अगर एक दिन 10,000 ही माल मैन्युफैक्चर हो तो उसके लिए तो वो बहुत कम है, राइट, क्योंकि वो उसका पर डे मैन्युफैक्चरिंग जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, यूनिट उसके काफ़ी ज़्यादा है। बट एक दुकानदार में अगर पर डे मैन्युफैक्चरिंग 20,000 की हो रही है और एक दिन बस उसकी मैन्युफैक्चरिंग 10,000 की हो जाए, जितनी एक फैक्ट्री की होती है, यानी कि जितनी इसकी हो रही है एक दिन, यानी कि लॉस में, तो क्या हुआ, इस, इसको उतना लॉस नहीं होगा जितना इसको लॉस होगा, राइट। तो ये चीज़ है इस प्रकार से, यानी कि लार्जर पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखोगे तो आपको चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। तो आई थिंक कि शायद हो गई होंगी, मैंने जिस प्रकार से समझाने की कोशिश करी है। इसके अलावा बी टी आई ए की बात करें तो जून 2007 में इंडिया और यूरोपियन यूनियन ने यह नेगोशिएशन जो है वो शुरू किया था दोनों कंट्रीज के बीच में ट्रेड और इन्वेस्टमेंट का। ये ब्रसल बेल्जियम के अंदर हुआ था, राइट। और ये जो नेगोशिएशन जो है गाइस, हालांकि ये नेगोशिएशन के ऊपर भी पॉज लग गया है क्योंकि इस पर ज़्यादा चर्चा वगैरह नहीं हो रही है, बट अभी दोबारा से फिर से चर्चाएं रिवाइव करने की बात की है और उसमें प्रॉब्लम्स आएंगी, चैलेंजेस जो आएंगे जो मैंने अभी आपको ऑलरेडी बताई थी आत्मनिर्भर भारत को लेकर।
तो ये जो ये जो शुरू हुआ था ये 2007 में शुरू हुआ था, बट इसके शुरू होने की जो वजह थी वो 2006 में थी। और एक्चुअली क्या हुआ था, India European Union high level technical group जो है उन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी, जिसमें उन्होंने जिक्र किया था कि इस प्रकार का एक प्लेटफॉर्म जो है वो होना चाहिए, जिस जिससे कि इंडिया और यूरोपियन यूनियन जो है वो नेगोशिएट कर सकें आपस में, ठीक है। तो ये जो डिस्कशन हुआ था ये 2006 में हुआ था, सातवीं इंडिया यूरोपियन समिट के दौरान, जो कि फिनलैंड के अंदर हुई थी, और उसी में ये निष्कर्ष निकल के आया कि हाँ एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया देना चाहिए जो कि हर साल हम लोग को देखने को मिले कि जहां पर इंडिया और यूरोपियन यूनियन मिलकर अपने ट्रेड को बढ़ा सकें, ट्रेड और इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज कर सकें। और अब इंडिया और यूरोपियन यूनियन की एक्सपेक्टेशंस हम लोग को देखने को मिल रही है कि दोनों जो है वो बायलैटरल ट्रेड अपने बीच में प्रमोट करेंगे और जितने भी बैरियर्स वगैरह जो है वो रिमूव करेंगे और सभी सेक्टर्स में जो है वो इन्वेस्टमेंट किया जाएगा इंडिया और यूरोपियन यूनियन के, के बीच में हम लोग को देखने को मिलेगा। और नया मार्केट जो है वो ओपन किया जाएगा, अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो इंडियन और यूरोपियन यूनियन बिजनेस के लिए एक्सपेंड की जाएगी। तो इन सब चीज़ों पर अभी देखे, देखते हैं आगे चल के क्या होगा, क्या निष्कर्ष निकलेगा, बट अभी के लिए सिंपल सी चीज़ आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। अब प्रज्ञता गाइडलाइंस की यहाँ पर बात हो रही है, तो इसको प्रज्ञता कर लीजिएगा, ये प्रगति शायद नहीं है, ये प्रज्ञता ही है, तो इसको प्रज्ञता कर लीजिएगा, प्रज्ञता। तो देखो ये गाइडलाइंस किसकी है, अगर क्वेश्चन आता है तो याद रखना है डिजिटल एजुकेशन के लिए ये गाइडलाइंस हम लोग को देखने को मिल रही है, जिसको रिलीज किया है। अभी लॉकडाउन के चलते हम लोग को देखने को मिला कि स्कूल कॉलेजेस बंद हो गए, तो अभी भी परिस्थिति सही नहीं है, अभी भी कोरोना वायरस है ही ऑलरेडी, और भी इवन केसेस बढ़ते भी जा रहे हैं इवन, राइट। तो अभी स्कूल वगैरह में जो है वो ऑनलाइन डिजिटलाइजेशन करना है हम लोग को, इसके बारे में भी हमने चर्चा करी थी कि कमिटीज़ वगैरह बैठी हुई हैं, काम कर रही हैं, राइट। तो इसको लेकर एक गाइडलाइन सामने आई है, जिस गाइडलाइन में कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा ऑनलाइन एजुकेशन के लिए, और आठ स्टेप्स जो होंगे ये डिजिटल लर्निंग के हैं, प्लानिंग, रिव्यू, अरेंज, गाइड, याक को टॉक करके रखा है, यानी कि टॉक मतलब याक ही है, ये प्रज्ञता से पूरी चीज़ बनाई गई है। असाइन ट्रैक ए, तो ये प्रज्ञता जो है उससे पूरी चीज़ इन्होंने बनाई है, यानी कि ये पूरे आठ स्टेप्स इस प्रकार के दिखाए हैं। ये प्लानिंग जो है वो बताई जाएगी कि ये पूरे जो स्टेप्स होंगे ये प्लानिंग के हैं कि किस प्रकार से डिजिटल एजुकेशन को प्लान करना है और किस प्रकार से उसको इंप्लीमेंट करना है, एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट करना है। ये सिर्फ एडवाइजरी नेचर की है, और स्टेट गवर्नमेंट्स भी जो होती हैं गाइस, ये भी अपने हिसाब से अपनी लोकल नीड्स के अकॉर्डिंग रूल्स इसमें ऐड कर सकती हैं, राइट, या मॉडिफाई कर सकती हैं इसको। और ये गाइडलाइंस जो होंगी गाइस, तो ये सजेशन के तौर पर हम लोग को देखने को मिलेंगे एडमिनिस्ट्रेटर के लिए, स्कूल हेड्स के लिए, टीचर्स के लिए, पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के लिए। और इसमें मेनली टारगेट किया जाएगा कि ऑनलाइन और डिजिटल एजुकेशन की प्लानिंग को लेकर कि कितने ड्यूरेशन की क्लास होनी चाहिए, बच्चे का स्क्रीन टाइम कितना होना चाहिए, यानी कि कितने टाइम तक बच्चा स्क्रीन के सामने बैठेगा या बैठेगी। तो बच्चे जब स्क्रीन के सामने बैठेंगे तो उसमें क्या होता है कि लंबे समय तक अगर कोई व्यक्ति स्क्रीन के सामने बैठ रहा है तो वो तो बच्चे हैं, फिर भी एडल्ट्स में ही प्रॉब्लम हो जाती है कि लंबे समय तक जो स्क्रीन के सामने बैठते हैं तो उनको वेरियस प्रॉब्लम्स आने लगती हैं, डेवलप होने लगती हैं, राइट। तो बड़े इश्यूज होते हैं। और बच्चों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है स्कूल गोइंग किड्स के लिए कि वो ज़्यादा समय ऑनलाइन ना बिताएं, क्योंकि उनको ऑफलाइन एक्टिविटीज़ भी करना ज़रूरी है। तो इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि बैलेंस्ड ऑफलाइन और ऑनलाइन एक्टिविटीज़ होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर उनको सिर्फ पूरी एजुकेशन ऑनलाइन करवाई जाएगी और तो उससे क्या होगा, इनकी मेंटल ग्रोथ तो होगी, बट हाँ फिर भी एक हद तक मेंटल ग्रोथ भी नहीं होगी, क्योंकि मेंटल ग्रोथ के लिए भी फिजिकल एक्टिविटीज़ की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे कि स्कूल में एक, एक हम लोग को देखने को मिलता है कि एक पीरियड जो होता था वो, अ, पीटी के लिए होता था। आप स्कूल वगैरह गए होंगे, कॉलेज वगैरह गए होंगे तो आपको पता होगा पीटी का एक पीरियड होता था, राइट, गेम्स का एक पीरियड होता था। क्यों होता था? सीसीई, अ, मतलब करिकुलर एक्टिविटीज़ का जो पीरियड होता था, क्यों होता था? इसलिए होता था कि बच्चे, बच्चा जो है वो डेवलप करे, उसकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो, राइट। और क्या होता है कि एक बच्चा अगर सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई कर रहा है तो भी उसका माइंड जो है वो ग्रो नहीं करेगा अनटिल अनलेस वो फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होगा या होगी, right. Are you understanding it? तो ये सब चीज़ें पूरी प्लान की जा रही हैं कि डिजिटल एजुकेशन हमको प्रोवाइड कराना है तो पूरी चीज़ जो है वो इस प्रकार से करनी पड़ेगी कि पूरी चीज़ बैलेंस्ड हो, जिससे कि बच्चे को नुकसान हो, बच्चे की ग्रोथ हो, right. Physical, mental health, wellbeing, ये सब चीज़ें जो है वो ध्यान में रखी जाएंगी। साइबर सेफ्टी को ध्यान में रखा जाएगा, एथिकल प्रैक्टिसेस को ध्यान में रखा। आपने देखा होगा कि आज की डेट में बच्चे गा-, गालियाँ बक रहे हैं टीचर्स को, राइट, ऑनलाइन, क्योंकि ऑनलाइन में, ऑनलाइन एक ऐसा मीडिया में कोई भी किसी को गाली बक, बक देता है क्योंकि किसी को कोई डर नहीं है। यहाँ पर भी हमारे चैनल पर भी काफ़ी सारे लोग आ जाते हैं, राइट। बट मुझे, मैंने देखा कि मुझे मान के चलो कि काफ़ी, मुझे बहुत कम गालियाँ पड़ती है यार वैसे तो। मे-, मेरे जो स्टूडेंट्स वो काफ़ी अच्छे हैं और कभी-कभी इधर-उधर के जो लोग आ जाते हैं वो गाली तो नहीं बकते हुए देखा मैंने किसी को, अब देखा भी होगा तो अब बहुत पहले देखा होगा, पता, पता, पता नहीं, बट करते हैं इस प्रकार की हरकत करते हैं। बट मैं थोड़ा सा पता नहीं क्या, अ, भगवान की कृपा है कि अभी तक यहाँ पर तो नहीं पड़ी है, पता लगा बोलने के बाद पड़ जाए, कोई बोले अच्छा अंडर एस्टिमेट कर रहे हो, ले बेटा टी बी बी बी। चलो एनीवेज, साइबर सेफ्टी को भी ध्यान में रखना है और एथिकल प्रैक्टिसेस को भी ध्यान में रखना है इन सब चीज़ों में कि, और साइबर सेफ्टी तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये सब चीज़ें कुछ गाइडलाइंस इस प्रकार की, बट आपको सिंपली बस याद रखना है कि प-, प्रज्ञता जो है वो डिजिटल एजुकेशन के ऊपर बेस्ड एक गाइडलाइंस आई हैं और जिसको बेसिकली ऑनलाइन एजुकेशन के लिए फॉलो करना है। और इसमें बच्चे की पूरी, जितने भी बच्चे को रिक्वायरमेंट है एजुकेशन की, वो पूरी चीज़ यहाँ पर मेंशन है कि बच्चे का जो सिलेबस होगा, जो कोर्स होगा, कंटेंट होगा, वो किस प्रकार से प्रोड्यूस किया जाएगा, प्लेस किया जाएगा। तो हर एक चीज़ यहाँ पर इस गाइडलाइंस में हम लोग को देखने को मिलेगी। तो ये बस बेसिक चीज़ आपको इससे रिलेटेड एक जानकारी होनी चाहिए। अब गाइस बात करेंगे United Nation high level political forum के बारे में। तो देखो इस टॉपिक को थोड़ी देर से मैं आपको समझाता हूँ ये क्या है, ये बॉडी कौन सी है, इसका काम क्या है। पहले आप ये जानो जो न्यूज़ में था कि नीति आयोग जो है गाइस उसने इंडिया की सेकेंड वॉलंटरी नेशनल रिव्यू जो है वो प्रस्तुत करी है United Nation high level political forum on sustainable development के पास। इंडिया वीएनआर 2020 रिपोर्ट यानी कि वॉलंटरी नेशनल रिव्यू रिपोर्ट 2020 ये हम लोग को देखने को मिल रही है, जिसका टाइटल है decade of action taking sustainable development goal from global to local. Guys आपको पता होगा कि यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं कितने हैं, टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं। इसको अच्छे से रट लेना, रट लेना मैं इसलिए कह रहा हूं और इसको रोज पढ़ो आप अपनी दीवार में चिपका के, क्योंकि हर एक टॉपिक को आप अपने मेंस एग्जामिनेशन में उपयोग कर सकते हो। एक लाइन आप ऐसी चिपका सकते हो, कोई भी टॉपिक आंख बंद करके आप लिख सकते हो किसी भी टॉपिक के अंदर, यानी कि फाइव परसेंट टॉपिक्स आपको मेंस में ऐसे मिलेंगे जहां पर आप यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का उपयोग कर सकते हो। जैसे कि आपको पता है इसकी गरीबी को दूर करना ये भी इंडिया का ऑब्जेक्टिव है, हंगर को दूर करना ये भी इंडिया का ऑब्जेक्टिव है, और ये कोर ऑब्जेक्टिव्स हैं, राइट। गुड हेल्थ और वेलबींग, अच्छी हेल्थ होनी चाहिए, और ये गुड हेल्थ और वेलबींग तो अब आने ही वाला है इस बार civil services में, कोरोना वायरस इतना चल ही रहा है। तो आप ये भी मेंशन कर सकते हो कि यूनाइटेड नेशन सस्टेनेबल डेवलपमेंट का डेवलपमेंट गोल जो है टोटल 17 गोल्स जिनको 2030 तक अचीव करना है, तो उसके अंदर ये फलाना गोल मौजूद है, राइट। तो आप अपनी एक लाइन चिपका सकते हो, और ये ऐसी जो लाइन होती है ना, ये फ्री फोकट की मिलती है हर आंसर के लिए। आपको एक आंसर होता है वो 120 वर्ड, एक सौ, डेढ़ सौ वर्ड, ढाई सौ वर्ड में लिखना रहता है। तो ऐसे जो आंसर्स होते हैं उसमें आपको अगर 20 वर्ड भी मिल गए अच्छे, जो कि आपको हेल्प करेंगे आपके मतलब एग्जामिनर को इंप्रेस करने में, तो आप, आपके लिए क्या बुरी बात है। आप अच्छे से पढ़ो इसको, और मैं चाहूंगा कि आप इसको डेली जो है वो 10-15 दिन तक पढ़ा करो, और इसके जो, इसको डिटेल में पढ़ो आप। United Nation sustainable development goals आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे, इसको डिटेल में आप पढ़िए और इंडिया के साथ इसको कंपेयर करिए कि इंडिया के United Nation sustainable development goal के टारगेट्स को अचीव करने के लिए ये फलाना टारगेट को अचीव करने के लिए ये स्कीम है, ये फलाना टारगेट को अचीव करने के लिए ये स्कीम है। ऐसी अगर आप एक नोट्स बना लो अपने पास तो आपके लिए मज़ा आ जाएगा बहुत। तो ये शॉर्टकट्स हैं, इनको अगर आप फॉलो करोगे तो आपके लिए अच्छा, नहीं करोगे तो, तो भी अच्छा, कोई बात नहीं। बाकी मैं आपको सही डायरेक्शन बताता हूँ जिसको आपको फॉलो करना मैंडेटरी है, ज़रूरी है, और अगर आप ऐसा करोगे तभी आपको सफलता मिलेगी। चलो एनीवेज आगे की बात करेंगे। तो ये चीज़ आपको प-, पता लग गई एक चीज़ तो कि जो नीति आयोग है उसका काम क्या है। अभी इस रिपोर्ट के थ्रू उसने क्या बताया है कि इंडिया जो है उसने कौन से कौन से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव किए हैं, या फिर इंडिया जो है वो यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल गोल जो 2030 तक अचीव करना है उसको अचीव करने के लिए कितना नज़दीक है या कितना दूर है। तो ये इस रिपोर्ट में हम लोग को पता लगता है, देखने को मिलता है। ये मोटी मोटी बात आपको पता लग गई। बैकग्राउंड की बात करें तो नीति आयोग जो है गाइस, ये क्या करती है, United Nation sustainable development goal, अ, जितने भी होते हैं, अ, वो इंडिया के अंदर किस प्रकार से गोल चल रहे हैं, कितना हम अचीव कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, उसको मॉनिटर करती है, राइट। और ये नेशनल और सब नेशनल लेवल पर हम लोग को देखने को मिलता है, और इसकी रिपोर्ट फिर प्रस्तुत की जाती है इसी आधार पर कि हम लोग किस प्रकार से अडॉप्ट कर रहे हैं United Nation sustainable development goals को और किस प्रकार से इंप्लीमेंट कर रहे हैं, एग्जीक्यूट कर रहे हैं, राइट। और रिव्यू किया जाता है, ये पूरी रिव्यू प्रोसेस होती है कि इंडिया जो है वो किस प्रकार से काम कर रही है, राइट। और उसके बाद फिर क्या होता है कि इसका जब रिपोर्ट सामने आते हैं तो हम लोग को एग्जैक्ट हमारी स्थिति पता लगती है। फिर हम लोग क्या करते हैं, उसको सही करने की कोशिश करते हैं। जिस जिस एरिया पर हम लोग लैक कर रहे होते हैं उस एरिया पर फिर टारगेट करते हैं, जैसे कि उस एरिया को हम लोग अचीव कर लें। जैसे कि आप पढ़ाई कर रहे हो तो आप समय समय पर टेस्ट देते रहते हो, जिससे कि आपको पता लगता है कि आपकी प्रिपरेशन किस हद तक किस जगह पर चल रही है, राइट। तो आपका जो वीक पॉइंट होता है, वीक एरिया होता है, उस पर फिर आप मेहनत करते हो। जैसे कि आज की रेट में मैं आपको डेली टेस्ट प्रोवाइड फिर से कराना मैंने शुरू कर दिया, अभी एक हफ्ते या एक डेढ़ हफ्ते का गैप लिया था मैंने हेल्थ को लेकर, तो फिर से शुरू हो गया है। तो अब आप जो है अब डेली बेसिस पर टॉपिक्स पढ़ते हो, उसके बाद जब आप टेस्ट देते हो तो आपको पता लगता है कि एग्जैक्टली कौन सा सब्जेक्ट जो है, जो है उस पर आपकी कितनी, कितनी कमांड है, और जिस सब्जेक्ट पर कमांड कम होती है उस पर आप काम करते हो। वैसे ही यहाँ पर United Nation sustainable development goal के लिए नीति आयोग क्या करती है, ये 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को देखती है कि इंडिया के अंदर कैसा इसका क-, अ, कार-, कार्य चल रहा है, कैसी कार्रवाई हो रही है इंडिया के अंदर, फिर जहां पर कमी है उस कमी को फुलफिल करने का काम किया जाता है। क्लियर है यहाँ तक बात है, समझ में आ गया, बैठ गया दिमाग में पूरा।
आगे की बात करेंगे, ये ये बॉडी को अब हम लोग डिस्कस करते हैं, United Nation high level political forum on sustainable development. देखो 2012 से ये बॉडी हम लोग को देखने को मिलती है। यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस हुई थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर, रियो प्लस ट्वेंटी के नाम से जिसको हम लोग जानते हैं, द फ्यूचर वी वांट की ये कॉन्फ्रेंस देखने को मिलती है, जिस कॉन्फ्रेंस में ये बॉडी बनाने की बात की गई थी। और इस समय गाइस हम लोग को देखने को मिला था कि एक और बॉडी पहले हुआ करती थी यूनाइटेड नेशंस के अंदर हम लोग को देखने को मिलती थी कि कमीशन ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बॉडी हुआ करती थी। तो ये 1993 से इस बॉडी को बनाया गया था और ये बॉडी हर साल मीटिंग करती थी। तो हम लोग को ये चीज़ देखने को मिली कि ये जो बॉडी है commission on sustainable development United Nation की बॉडी, इसको हटा दिया गया और इसकी जगह पर ये H H L P F को रख दिया गया, high level political forum on sustainable development को रख दिया गया। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और इनकी मीटिंग जो होती है वो जुलाई के महीने में आठ दिन के लिए इनकी मीटिंग होती है और ये इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल जो यूनाइटेड नेशन की है उसके अंडर ये इसकी मीटिंग हम लोग को देखने को मिलती है। और अभी रिसेंटली इसकी मीटिंग हुई थी जिसको लेकर नीति आयोग ने ये वाली रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत करी। अब ये कौन सी रिपोर्ट है? वी एन आर रिपोर्ट, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। ये कब हम लोग को पता लगेगा? जब हम लोग को ये जानेंगे कि इस बॉडी का काम क्या है। तो काम के बारे में मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता ही दिया है कि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर डिस्कशन होता है कि पूरे दुनिया भर में, क्योंकि ये पॉलिटिकल फोरम है कि पूरे दुनिया भर की जो, जो भी यूनाइटेड नेशन की जो मेंबर कंट्रीज हैं तो वो यहाँ पर अपने अपने रिपोर्ट्स को प्रस्तुत करती हैं, जिससे कि यूनाइटेड नेशन को पता लगता है कि United Nation sustainable development goal जो है वो ग्लोबल लेवल पर कि-, किस हद तक अचीव हो रहा है। समझ रहे हो बातों को? तो इसीलिए ये वाली चीज़, और ये सभी कंट्रीज जो है वो अपनी अपनी वॉलंटरी नेशनल रिव्यू जो है वो प्रस्तुत करती हैं। वॉलंटरी मतलब अपनी मर्जी से ये नेशनल रिव्यू प्रस्तुत करती है, यानी कि खुद ब खुद, जैसे कि नीति आयोग इंडिया की बॉडी है तो नीति आयोग खुद ब खुद इंडिया की जो, अ, प्रोग्रेस है वो यहाँ पर बताती है, राइट, मेंशन करती है। अब देखो इसमें पता है एक लूप होल ये भी है कि कंट्री जो होती है वो ऑब्वियसली सभी कंट्री चाहती है कि इंटरनेशनल लेवल पर उनकी वाहवाही हो, उनको जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर नीचे ना देखने, मतलब गिरे ना वो इंटरनेशनल लेवल पर, यानी कि उनकी जो वैल्यू है वो कम ना हो। और वैल्यू कम कब होती है? जब सभी कंट्री अच्छा कर रही होती है और एक कंट्री जब बुरा कर रही होती है किसी चीज़ पे ऊपर तो वैल्यू कम होती है। अब यहाँ पर सभी को अपनी वैल्यू जो है वो अच्छी करनी है, इस एरो को ऊपर ही लेकर जाना है। तब हम लोगों को क्या देखने को मिलता है कि काफ़ी सारी कंट्री कई कबार ऐसे जो डेटाज वगैरह जो होती हैं उनके साथ छेड़खानी करती है। उस कंट्री के अंदर भले ही मान के चलो कि डेमोक्रेसी नहीं है, फिर भी वो बताते हैं कि हमारे यहाँ लोगों को बहुत ही अच्छे से ट्रीट किया जाता है, जैसे कि नॉर्थ कोरिया। हालांकि North Korea is not the member of UN, but फिर भी आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए इसके बारे में। चलो आगे की बात करेंगे, जैसे कि वॉलंटरी नेशनल रिव्यू। इसमें क्या होता है, कंट्री अपने हिसाब से अपनी प्रोग्रेस बताती है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है उसको अचीव करने के लिए उनकी क्या प्रोग्रेस है, राइट। और पर्पस क्या होता है? पर्पस ये होता है कि, अ, हम लोग को देखने को मिलता है कि, अ, कंट्री जो है वो किस लेवल पर है गोल को अचीव करने के लिए। उसके बाद फिर वो देखते हैं कि आप अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर करते हैं, यानी कि रिपोर्ट जो है अलग-अलग कंट्रीज की आती है, तो अलग-अलग कंट्री अगर बाई चांस बोल रही है कि हमारे यहाँ ये ऑब्जेक्टिव फुलफिल नहीं हो पा रहा है, उसकी, उसका कारण ये है और हम लोगों ने ये सॉल्यूशन निकाला है। तो एक प्रकार से पीयर लर्निंग होती है, ये आपस में मिलकर जो है वो देखते हैं कि अच्छा ये आपकी गलती हो। जैसे कि आप लोग जो है आपके ग्रुप वगैरह जो होते हैं उसमें आप डिसाइड देखते हो, आपके जो बैचमेट्स वगैरह जो हैं जो civil services की तैयारी कर रहे हैं, आपस में जो आप प्रिपरेशन करते हो, देखते हो, जैसे कि कमेंट बॉक्स पे आप देखते हो काफ़ी सारे लोग आंसर्स लिखते हैं, तो दूसरे का आंसर देखकर आपको लगता है अरे वाह यार इन्होंने अच्छा आंसर लिखा, तो उनके कुछ पॉइंट्स जो है वो आप ले लेते हो। तो यही चीज़ यहाँ पर भी होती है कि यहाँ पर है, अगर इन, इनने कोई काम जो है इन्होंने बेहतर, बेहतर तरीके से किया, बेहतर तरीके से एक ऑब्जेक्टिव गोल को अचीव करने के लिए वो काम कर रहे हैं, तो उनकी जो अप्रोच है, उनकी जो स्ट्रेटजीज है वो दूसरी कंट्री अडॉप्ट करती है, rest of the countries adopt करती है जिनको करनी है। तो ऐसा एक एनवायरनमेंट, ऐसा एक माहौल हम लोग को इसमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। और रिव्यू जो होते हैं वो वॉलंटरी बेसिस पर होते हैं, वो मैंने आपको पह-, पहले ही बता दिया था, अपने खुद की मर्जी से वो, अ, करते हैं, शेयर करते हैं, तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। और इंडिया की ये सेकेंड रिपोर्ट है। इस न्यूज़ की बात करें, यूनाइटेड स्टेट्स ने रिजेक्ट किया है बीजिंग का क्लेम जो कि साउथ चाइना सी में, साउथ चाइना सी में बीजिंग जो है, चाइना जो है वो क्लेम करती है कि ये पूरा एरिया जो है वो चाइना का है, ये जो साउथ चाइना सी है वो पूरी चाइना की है, क्योंकि चाइना के ऊपर चाइना का नाम इससे जुड़ा हुआ है, राइट। तो ये चीज़ चाइना का क्लेम है। और हालांकि कई बार इंटरनेशनल फोरम्स ने, ट्राइब्यूनल्स ने ऑलरेडी चाइना को बोल चुका है कि भाई हट जाओ यहाँ से, यहाँ पर छोटे नेशंस को, छोटी कंट्रीज जो है, आइलैंड कंट्रीज, उनको परेशान मत करो। बट चाइना अपनी बातों से, आ, आ, मतलब टिकता नहीं है अपनी बातों पे, कभी तो बोलेगा वो कि हाँ हाँ मैं परेशान नहीं करूंगा, दूसरे ही मोमेंट पे वो परेशान करना शुरू कर देता है। और यहाँ पर तो बहुत डिस्टर्बेंस इसने क्रिएट करके रखी हुई है। इवन जैसे कि इंडिया के पास इसने डिस्टर्बेंस क्रिएट करके रखी है बॉर्डर एरियाज पर, वैसे ही ये यहाँ पर भी इसने डिस्टर्बेंस क्रिएट करने, करके रखी हुई है। तो ये इसकी एक्सपेंशनिस्ट एक पॉलिसी होती है जो कि फॉलो करता है चाइना, इसको एक्सपेंड करना है, दूसरे की टेरिटरी पे कब्जा करना है, तो ऐसी इसकी अप्रोच जो है वो हिस्टोरिकल है, राइट। तो इसके बारे में एक जनरल जानकारी होनी चाहिए। हालांकि इस टॉपिक को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ काफ़ी डिटेल में, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है वो जाइए इस टॉपिक के ऊपर। 25 जून 2020 के टॉपिक के ऊपर जापान ने कुछ आइलैंड्स के नाम चेंज किए थे चाइना के ऊपर। इस टॉपिक में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई हुई है जो कि एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक को जब आप देखेंगे तब मैंने आपको एक और टॉपिक रेफर करने के लिए कहा है, तो वो भी ज़रूर जाकर देखिएगा, क्योंकि अगर आप इंस्ट्रक्शंस को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे तभी आपकी तैयारी जो है वो बेस्ट तरीके से चलेगी, ठीक है। तो 25 जून 2020 को ये टॉपिक मैंने आपको कवर करा रखा है। आपको क्या करना है, यूट्यूब के सर्च कॉलम पे लिखना है 25 जून 2020, उसके आगे आप लिख दीजिएगा ONLY current affair. जो सबसे पहला जो टॉपिक आएगा वो यही वाला टॉपिक आएगा। इस टॉपिक पे आप जाइएगा और इस टॉपिक पे 10 मिनट 19 सेकंड पे ये वाला जो टॉपिक है, यानी कि इस लेक्चर पे आप जाइएगा 10 मिनट 19 सेकंड पे ये टॉपिक आपका शुरू हो जाएगा और इसको आप पूरा देखिएगा, ठीक है। तो इसमें आपको पूरे इशू समझ में आ जाएंगे। और यूनाइटेड स्टेट्स ने क्यों रिजेक्ट किया, क्योंकि आप जानते हैं कि वो तो करेगा ही, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना की टक्कर है, राइट। वैसे भी, अ, हालांकि हम भी एग्री करते हैं कि इसको यहाँ से अपना क्लेम हटा लेना चाहिए, क्योंकि ये दूसरी आइलैंड कंट्रीज को परेशान कर रहा है और ये जानबूझ के परेशान कर रहा है, क्योंकि ये पूरी हिस्ट्री वगैरह मैंने यहाँ पर पूरी निचोड़ के रखी हुई है, आप जा, जाकर जरूर देखिएगा, क्योंकि पूरी चीज़ यहाँ पर क्रिस्टल क्लियर आपके लिए करके रखी है। अगर आप ये टॉपिक को एक बार देख लेंगे तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा, जरूर देखिएगा, ठीक है, इस टॉपिक को। और जिन बच्चों ने ऑलरेडी देख लिया है वो एक बार जाकर रिवाइज कर लीजिएगा, रिवीजन हो जाएगा आपका। पेपर 2 से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper 3।
5G network Britain UK ने बैन कर दिया है हुआवे की सर्विसेज, 5G नेटवर्क्स वाली हुआवे की ये सर्विसेज। हुआवे एक कंपनी है, आपको पता होगा, काफ़ी सारी चीज़ें ये बनाती है, इसके मोबाइल्स वगैरह भी आते हैं, काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी कैमरे वगैरह भी, सीसीटीवी कैमरे भी हुआवे के देखने को मिलते हैं, काफ़ी कुछ बनाती है ये, टेक्नोलॉजी सेक्टर में काफ़ी बड़ी कंपनी है ये। 5G पर भी इसके पू-, इसका पूरी तैयारी हो चुकी है ऑलरेडी, इसको पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। बट हम लोग को देखने को मिला काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने बॉयकॉट कर दिया है इसको, हुआवे को, क्योंकि हुआवे एक चाइना की क-, अ, कंपनी है और चा-, चाइना गवर्नमेंट का काफ़ी बड़ा शेयर जो है वो हुआवे के अंदर है, यानी कि हुआवे में इन्वॉल्व है। तो इससे क्या होता है गाइस, इससे हम लोग को देखने को ये मिल रहा है कि चाइना जो है वो हुआवे से काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग कंट्रीज़ का पर्सनल डेटा जो है वो मांग सकती है। इवन अगर आप देखेंगे, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में चाइना के, तो उसमें भी इवन चाइना के कॉन्स्टिट्यूशन में भी ये वाली चीज़ मेंशन है कि चाइना की जो कंपनीज हैं तो नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर अगर कोई भी कंपनी को बोला जाए कि चाइना को कुछ डेटा चाहिए, यानी कि चाइना सरकार को कुछ डेटा चाहिए, तो वो कंपनी जो है वो मना नहीं कर सकती। तो चाइना के खुद के कॉन्स्टिट्यूशन में ये वाला क्लॉज हम लोग को जो देखने को मिलता है, बाकायदा चाइना ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ मेंशन करके रखी है कि उसकी जो भी कंपनी से अगर वो कोई भी डेटा मांगेगी तो उस कंपनी को देना पड़ेगा, वो कंपनी के लिए एक मैंडेटरी, अ, प्रोविजन है कि उसको देना ही पड़ेगा। अगर नहीं देगी तो वो कंपनी के खिलाफ चाइना जो है वो कार्रवाई करेगी और उस कंपनी को बंद करवा देगी। और ये कोई भी कंपनी जो चाइना मेनलैंड में ऑपरेट करती है, चाइनीज कंपनी, तो ये क्लॉज चाइना के कॉन्स्टिट्यूशन में है। और इसी वजह से पूरे दुनिया भर की जो कंट्रीज हैं इंक्लूडिंग इंडिया ऑल्सो, ये चाइनीज प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करनी है, स्पेशली टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स को, जि-, जो जिससे कि कोई ना कोई डेटा ट्रांसफर किया जा सकता है। अब अगर ये फाइव जी सर्विसेज अगर चाइना फाइव जी नेटवर्क जो है चाइना की कंपनी अगर प्रोवाइड कराए अलग-अलग कंट्रीज में, तो इससे क्या हो सकता है, एक कंट्री के ऊपर पूरा होल्ड चाइना का हो सकता है। अब आज की रेट में डिजिटलाइजेशन टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, जो आज की रेट में हम लोग, अ, इंटरनेट ऑफ थिंग्स की बात करते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं, तो ये सब चीज़ें इंटरनेट के ऊपर बेस्ड हैं। और अगर पूरा का पूरा इंटरनेट या नेटवर्क सर्विस अगर चाइना की कंपनी ऑपरेट कर रही है तो चाइना के लिए काफ़ी ईजी है उस कंट्री के अंदर हर एक चीज़ देखना, including the footage of that particular country also. क्योंकि एक कंट्री का जो इंटरनेट जो होगा, नेटवर्क जो होगा, फाइव जी नेटवर्क जो होगा, वो एक डिवाइस के ऊपर बेस्ड होगा। अब इस डिवाइस के थ्रू एक कंट्री के जो इंटेलिजेंस डेटा जो होते हैं ना, हाईली सिक्योर डेटा, वो तक निकाले जा सकते हैं इसके थ्रू। तो ऐसी चीज़ें भी हो सकती है। तो हर एक कंट्री पूरी दुनिया भर की, उनको थोड़ा सा खतरा है चाइना के इस, अ, हुआवे से, इस कंपनी से, तो उसको लेकर। और यूएसए ने ऑलरेडी एक्चुअली में, अ, ब्रिटेन के ऊपर दबाव डाला था। ब्रिटेन जो थी वो, अ, उसने एग्री कर लिया था कि वो जो है वो हुआवे के साथ पार्टनर करेगी और अपनी फाइव जी नेटवर्क को एक्सपेंड करेगी, यानी कि, अ, ब्रिटेन के अंदर फाइव जी नेटवर्क जो होगा वो हुआवे का होगा, राइट। बट अभी क्या हुआ है, ब्रिटेन ने बैन कर दिया है चाइनीज टेली, अ, टेलीकम्युनिकेशन कंपनी हुआवे को। बैन करने की मेनली वजह जो है गाइस वो ये है, हम लोग को जो देखने को मिल रही है कि जो यूएसए है उसने धमकाया था ब्रिटेन को कि अगर तुम इसको हुआवे को बैन नहीं करते हो तो तुम्हारे खिलाफ सैंक्शंस वगैरह लगा दिए जाएंगे। तो ऐसी कुछ धमकी दी गई थी जो है वो यूएसए ने ब्रिटेन को। तो इस धमकी के आधार पर ब्रिटेन ने जो है वो हुआवे को अब बैन कर दिया है। तो ये चीज़ आप लोग को थोड़ी सी इसके बारे में पता होनी चाहिए इन जनरल, राइट, नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा बात करें Spike L R long range anti tank guided missile की। क्वेश्चन आ सकता है कि ये गाइडेड मिसाइल किसकी है, तो याद रखना इसराइल की ये मिसाइल है। और इंडिया जो है वो अब इस मिसाइल को और भी ले रहा है, यानी कि इसने रिपीटेड ऑर्डर जो है वो इंडिया ने इस मिसाइल के लिए प्लेस किया। बट देखिए आप कितनी खूबसूरत ये मिसाइल है, ऐसा लगेगा कि कोई कैमरा है। आप देखो ऐसा कोई बैठा हुआ है तो ऐसा लगेगा कि अच्छा कोई तस्वीर ले, ले रहा है, कोई नेशनल ज्योग्राफिक का कोई वो है, क्या बोलते हैं, फोटोग्राफर जो इस प्रकार की तस्वीर ले रहा है। बट आप देखिए कि इसके अंदर से निकलती है मिसाइल। तो ये मिसाइल है एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, ये हम लोग को देखने को मिल रही है, long range anti guided missile. और आर्मी ने और भी डिसाइड किया हुआ है कि बहत्तर हज़ार चार सौ सिक्स सॉसर असॉल्ट राइफल भी यूएसए से ये परचेज करेंगे। तो इंडिया अपने डिफेंस पावर को जो है वो स्ट्रेंथन कर रहा है और साथ ही साथ हम लोग भी मैन्युफैक्चर भी कर रहे हैं काफ़ी सारे डिफेंस प्रोडक्ट्स इंडिया के अंदर ही। उसकी लिस्ट भी आने वाले समय में अब हम लोग को देखने को मिलेगी, जिसके बारे में हमने चर्चा भी करी थी ऑलरेडी, ठीक है। तो ये था गाइस, और आज के लिए सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए हैं अगर अच्छे से क्लियर हो गए हैं, दिमाग में बैठ गए हैं, तो आप मेरे इस लेक्चर को आपके किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पे शेयर कर दीजिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ठीक है। और अभी जाना नहीं है, कुछ जनरल स्टडीज़ के टॉपिक्स मैं आपको एज अ होमवर्क दे रहा हूँ जिनको आपको प्रिपेयर करना है। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है transgender persons protection of rights act 2019। ये टॉपिक गाइस अगर आप चाहो तो अपने हिसाब से पढ़ भी सकते हो, और अगर आपको नहीं पता है तो आपको इस टॉपिक को पूरा अगर समझना है तो इस बिल को हम लोगों ने डिस्कस किया था, जिसको Lok Sabha ने अप्रूव कर दिया था, इसी बिल को, ट्रांसजेंडर बिल को। तो आप एक बार 8 अगस्त 2019 का टॉपिक पे आप जाएंगे तो आपको ये पूरा का पूरा, यानी कि इस लेक्चर पे आप जाएंगे तो ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। इक्यावन मिनट 21 सेकंड पर ये टॉपिक मैंने आपका कवर करा के रखा हुआ है, तो आप इसको जाकर देख लीजिएगा। 2019 में मैंने आप लोग को ये वाला टॉपिक पढ़ाया था, ठीक है। तो उसको देख लीजिए आप, और तब आपको जो है ये पूरे पूरा कानून जो है वो क्लियर हो जाएगा। नहीं तो फिर आपके पास अगर पुराने नोट्स होंगे, क्योंकि कई बार हम लोग बीच में भी इस टॉपिक को डिस्कस कर चुके हैं, तो आपके पास पुराने नोट्स वगैरह होंगे तो उनसे एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा। दूसरा, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में आपको पढ़ना है। इस, इन दोनों टॉपिक्स को आपको क्या करना है, हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं। और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। और ये हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल्स हैं जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर फ्री में स्टडी मटीरियल्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं और आप लोगों को ये वीडियोस की नोटिफिकेशन अपडेट्स भी वहाँ पर मिल जाती है। और ये हमारे पेड कोर्सेज अगर आपको चाहिए तो इसके हमारे ये नंबर्स हैं जिन पर आप कांटेक्ट करके पेड कोर्सेज से रिलेटेड जानकारी हासिल कर सकते हैं। अब हम लोग गाइस मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.